जिसकी फित्रत हमेशा बदलने की हो, वो कभी किसी एक का नहीं हो सकता, चाहे वो समय हो या इनसान हो दोखे नहीं सिखाया है कि सब दिखावे के अपने होते हैं बड़ी महंगी पड़ती है वो वकालत जब आँखे सच देख रही हो और आपका मन उस सच्चाई को स्विकार नहीं कर पाता कोई पागलों की तरह इंतजार करता है और कोई पागल बनाके चैन से सोचाता है दोखे बाज लोगों के अंदर एक बड़ी अच्छी खुबी होती है कि वो बहुत मीठा बोलते हैं आजकल के रिष्टों के लिए सबसे खतरनाक वो लोग हैं जो अपनों के खिलाफ कानों में जहर गोलते हैं अगर किसी की गलत बाद भी आपको अच्छी लगती है तो वो प्यार नहीं बल्कि आप अपनी सेल्फ रिस्पेक ही को चुके हैं हम बाग खत्म नहीं करते बल्कि रिष्टा ही खत्म कर देते हैं अपना सारा वक्त अपना वक्त बनाने में लगा दो सिर्फ किस्मत वालों को ही मिलता है सच्चा प्यार परना आजकल महपत के नाम पर सिर्फ टाइम पास किया जाता है वो शिश्च तो बहुत की थी तुझे भुलाने की मगर ये कमबक्त यादे मुझे हर बार हरा देती हैं एक सच्चा हमसफर हर दर्द की दवा होता है हामोशी से सुनते हैं अपने खिलाफ बातें क्योंकि जवाब देने का हक मैंने वक्त को दिया है एक बात हमेशा याद रखना कि दुनिया की कोई भी परिशानी आपकी हिम्मत से बड़ी अभी नहीं हो सकती फिर से शुरू करनी है अब अपनी जिन्दगी तेरे बदल जाने से भरोसा तूटा है लेकिन मेरा होसला नहीं कमाल है सब लोग मौश से डरते हैं जबकि ये जिन्दगी ही मौत का सफर है चुप रहना अच्छा होता है लेकिन जब आपके साथ अन्याय हो तब आपको अपने हक के लिए जरूर बोलना चाहिए जूट सुनने में भी मज़ा तब आता है जब सच आपको पहले से ही पता हो हम डर के नहीं सब कुछ कर के बैठे हैं कहीं भी फिट हो जाने को लाइफ सेट होना नहीं कहते जहां आपको हर बार एड्जिस करना पड़ता हो तो समझ लीजिए आप वहां के लिए बने ही नहीं है आपके इरादे इतने कमसौर कभी नहीं होने चाहिए कि लोगों की बातों में आकर तूट जाए जगह जगह प्रियास करने से अच्छा है एक ही लक्ष पर कड़ी महनत और लगन से काम किया जाए देखना आपको सफलता जरूर मिलेगी आज के जमाने में ज़्यादा अच्छा होना बिल्कुल भी अच्छा नहीं है गिराने वाले अगर अपने हो तो संभलने में बहुत वक्त लगता है आज के जमाने में लोग आपकी कदर तब करते हैं जब उनको आपकी जरूरत होती है पुश रहना सीखो इससे पहले कि उदास रहना आपकी आदत बन जाए खोई अगर आपसे कहे कि आप बदल गए हो तो 95% चांसे यह हैं कि आपने सिर्फ वो चीजे करनी बंद कर दी है जो उन्हें आपसे चाहिए थी बाकी आप में कुछ नहीं बदला लौटे वो लोग हैं जो रूट कर चले जाते हैं तूट कर जाने वाला कभी लौट कर नहीं आता कुछ लोग हमारा दिल रोज दुखाते हैं लेकिन फिर भी हम उनसे बात करके खुश हो जाते हैं जो अपनों के सताय होते हैं अपनों के ठुकराय होते हैं वो बहुत गढ़ोर हो जाते हैं दिल से भी और बोली से भी उम्मीद तकलीफ तो बहुत देती है पर न जाने क्यों इस दिल को फिर भी उम्मीद रहती है पनावटी रिष्टों से कई गुना बहतर है कि आप अकेले ही रहना सीखो महबत और नफरत तहने को तो दो मामूली शर्द है लेकिन यही दो शर्द इंसान को भगवान भी बना सकते हैं और शैतान भी बना सकते हैं समय बताने वाले तो बहुत मिलेंगे लेकिन समय पे काम आने वाले बहुत कम मिलेंगे तुफान का आना भी जरूरी है जिन्दगी में अभी तो पता चलता है कि कौन हाथ पकड़ता है और कौन साथ छोड़ता है मैंने हर किस्म के लोग देखे हैं अपनी जिंदगी में मदद लेकर शुकिया बोलने वाले भी और मदद लेकर बेवकूफ बोलने वाले भी वक्त से पहले मिली चीजें अपना मुल्यक हो देती है और वक्त के बाद मिली चीजें अपना महत्व को देती है मुझे ना जुकने का शौक है ना जुकाने का शौक है कुछ एहसास दिल से जुड़े हैं बस उन्हें निभाने का शौक है दिखते तो यहां सभी इनसान हैं बस फरक इतना है कि कुछ जखम देते हैं और कुछ जखमों को भरते हैं फिर से उसी मोड सी शुरू करनी है जिन्दगी जहां सारा शहर अपना था और तुम अजनबी थे जब आप बोलते कम और सुनते ज़ादा हो वो आप लोगों को ज़ादा पसंद आने लगते हो अरे मन होना चाहिए किसी से बात करने का वक्त तो अपने आप मिल जाता है ये दोनों ना दुबारा आते हैं ना दुबारा मौका देते हैं ऐसे लोगों से समल कर रहना जो आपके सामने आपके साथ हैं और आपके पीछे आपके खिलाफ है अभी कभी समझ नहीं आता कि अच्छे इंसान के साथ किसमत हमेशा बुरा खेल क्यों खेलती है प्यार करना एक कला है और ये प्यार कभी मत करना ये मेरी सला है इतने अफसोस की बात है जब कहीं वफादारी का जिक्र होता है तो हम इनसान कुट्टों की मिसाल देते हैं ना हग दो किसी को इतना कि आपको तकलीफ हो जाए और ना वक्त दो इतना किसी को कि उसको गुरूर हो जाए करेले से कड़वे लोग कई बार मुसीबत में काम आ जाते हैं और शक्कर से मीठे लोग वक्त पर अक्सर दोखा दे जाते हैं जिने आपके दर्द का एहसास ही ना हो उनसे शिकायत करना बिल्कुल बेकार है जिन्दगी कितनी भी बूरी क्यों न हो जब तक कोई अपना साथ देता है तब तक सब अच्छा लगता है हर इनसान की दो कहानिया होती है एक वो जो सब को सुनाता है और दूसरा वो जो सब से चुपाता है मौन सब से अच्छा जवाब है उस इनसान के लिए जो आपके शब्दों का मोल नहीं समझता है जीवन में आप अपने आपको मजबूत बनाईए दूसरों के भरों से बैठे रहना आपको बरबाद कर देगा मेरा गुसा और मेरा प्यार सरफ उन लोगों के लिए है जिने में अपना समझता हूँ लोग हमेशा उसे खोने से डरते हैं जो उनका होता ही नहीं है जिन्दगी में चाहे आप दस बार फैल हो जाओ या सौ बार फैल हो जाओ पर कसम खालो या अपनी जिन्दगी में आम आदमी बनकर नहीं जीना है प्रेम बहुत दुरलब है उसे पकड़ कर रखो प्रोद बहुत खराब है उसे दबा कर रखो डर बहुत भयानक है उसका सामना करना सिखो टेंशन, डेप्रेशन और बेचेनी इंसान को तभी होती है जब वो खुद के लिए कम और दूसरों के लिए ज़ादा सोचता है सबर करना दुनिया के सामने रोने से कहीं बहतर है लोग कहते हैं कि दर्द बताने से कम होता है गदर्यान जिसे अपना दर्द बताओ वही मजा लेता है सबको अच्छा समझ लेना ये मेरी सबसे बुरी आदत है आपके पास बस पैसा होना चाहिए क्योंकि भावनाओ की यहां किसी को कोई गदर नहीं है जो व्यक्ति अपने पास होने वाली चीजों से संतोष नहीं है उसे भविश्य में मिलने वाली चीजों से भी अभी संतोष नहीं होगा दूसरों को अगर अपनी जिन्दगी में कीमती बनाओगे तो आप खुद उनकी जिन्दगी में सस्ते हो जाओगे आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट जितनी गिराओगे लोग आपको उतना ही और मजबूर करेंगे बुरा वक्त आपको कमजोर नहीं बलकि चेंपियन बनना सिखाता है बस यही फर्क है हम दोनों में वो हमें फुर्षत में याद करते हैं और हमें उनकी यादों से फुर्षत नहीं मिलती वो तुम नहीं मेरी उमीदे थी जिसने मेरा सबसे जादा दिल दुखाया था प्यार वादों से नहीं अहसास से काइम रहता है कुछ दिखने की जबरदस्ती में इंसान और भी जादा अधास हो जाता है अब तो मजभ कोई ऐसा भी चलाया जाए जिसमें इंसान को इंसान बनाया जाए चाहे कोई कितना भी आपका अपना हो लेकिन सबसे पहले वो अपना फाइदा ही देखता है अक्सर गुम हो जाया करते हैं पुराने रिष्टे एक नए रिष्टे में बन जाने के बाद कुछ लोग जूट भी इतने विश्वास के साथ बोलते हैं कि आप पहचान ही नहीं बातें कि वो इंसान आपसे जूट बोल रहा है लोगों को आपकी कदर तब होती है जब बहुत देर हो चुकी होती है विश्वास जीतने में तो पूरी जिन्दगी लग जाती है लेकिन उसे तोड़ने के लिए एक पल ही काफी होता है बदलना तो तैह हर चीज बदलती है किसी का दिल बदल जाता है और किसी के दिन बदल जाते है लोग इत्वाक से सरफ मिलते हैं लेकिन बिछड़ते सब अपनी मरजी से है भूलना सीख लीजे जनाब इसी में आपका फायदा है क्योंकि ये दुनिया भी आपके साथ यही करने वाली है एक वक्त के बाद या तो दर्द खत्म हो जाता है या इनसान ही खत्म हो जाता है चरण उनके चूने चाहिए जिनके आचरण पवित्र हो किसी की आदत होना महबबत होने से भी ज़ादा खतरनाक होता है जो चीज आसानी से मिल जाती है न इनसान उसकी कभी कदर नहीं करता मतलब के रिष्टे जितने जल्दी बनते हैं उतने ही जल्दी तूट भी जाते हैं ग्रमंड और एहंकार की वज़े से इनसान खुद ही अपने दिष्टों को बिगाड़ लेता है इनसान कभी भीड में नहीं खोता इनसान खोता तब है जब वो अकिला होता है कमजोर होते हैं कुछ इनसान जहां गुसा आना चाहिए वहां पर रो देते हैं अभी कभी बहुत कुछ होता है बोलने को लेकिन मन की बार मन में ही रह जाती है मैंने कभी किसी को आजमाया ही नहीं जितना प्यार दिया उतना प्यार कभी पाया ही नहीं किसी को मेरी भी कभी कमी महसूस हो, शायद खुदा ने ऐसा मुझे बनाया ही नहीं आप चाहे कितना भी शिद्दस से निभालो रिष्टे, लेकिन बदलने वाला इंसान फिर भी बदल जाता है भूलने वाले तो सारे बच गए मर तो वो गए जो अपनी महपत को भुला न सके सचे दिल से तूट कर चाहने वाले आखिर में अकसर खुद ही तूट जाते हैं कपडों की मैचिंग बिठाने से सरफ शरीर सुन्दर दिखेगा रिष्टों और हालातों से मैचिंग बिठा लीजिए आपकी पूरी जिन्दगी सुन्दर हो जाएगी जूठी उम्मीद देने से बहतर है कि सच बोलकर आप मना कर दो जिन्दगी में गलत फहमी रखना गलती करने से ज़ादा खतरनाक होता है अगर आप खुश रहना चाहते हो तो अपनी जिन्दगी के फैसले अपनी परिस्थितियों को देख कर ले दुनिया को देख कर अगर फैसले करोगे तो हमेशा दुखी रहोगे जिन्दगी होती तो अपनी ही है और इसे जीना दूसरों के लिए पढ़ता है लंबा धागा और लंबी जुबान केवल समस्या ही पैदा करते हैं इसलिए धागे को लपेट कर और जुबान को समेट कर रखना चाहिए आप क्या है? ये जरूरी नहीं है लेकिन आप में क्या है? ये बहुत जरूरी है पीता हुआ कल आपके दिमाग में हैं और आने वाला कल आपके हाथ में है मून सा जीवन है इंसान का लेकिन एहंकार सागर से भी बड़ा है यहां हर एक शक्स मुसाफिर है एक दिन यादों से भी चला जाता है पीता हुआ कल कभी वापस नहीं आता पर बीते हुए कल में लोगों का बरताव हर वक्त याद आता है लोगों से जादा उमीद मत रखो परना हमेशा उदास रहोगे और लोगों को जरा भी फर्क नहीं पड़ेगा ये रिष्टे भी अजीब होते हैं बिना विश्वास के शुरू नहीं होते और बिना दोखे के खत्म नहीं होते मुसीबत के समय मदद का दिखावा करने वाले लोग अक्सर आपकी तबाही को देखकर बहुत कोश होते हैं हरुसा तो अपनी सांसों का भी नहीं है और हम इनसानों पर कर लेते हैं अब मुझे तकलीफ नहीं होती चाहे कितनी ही उचाईयों से मुझे गिराया जाए क्योंकि मुझे उन हाथों ने धक्का दिया है जिन पर मुझे कुछ से ज़ादा यकीन था जो आपकी भावनाव को समझ कर भी आपको तकलीफ देता हो वो आपका कभी नहीं हो सकता आपका विश्वास चट्टान भी हिला सकता है और आपका शक आपके रिष्टों में चट्टान खड़ी कर सकता है आपका भी ये मत सोचो कि आप अकेले हो बल्कि ये सोचो कि आप अकेले ही काफी हो जाया ना करो अपने अर्फाज हर किसी के लिए बस खामोश रहकर देखो कि आपको समझता कौन है एक वक्त ऐसा भी आता है जब इंसान दर्द सहना भी सीख जाता है रूटने का हग तो अपने ही देते हैं परायों के सामने तो मुस्कुराना ही पड़ता है किसी को चाहना गलत नहीं होता लेकिन किसी को चाहकर छोड़ देना बहुत गलत होता है मैं जब डूबात और समंधर को भी हैरत हुई ये अजीब शक्स है किसी को पकारता ही नहीं जो इंसान हमेशा खामोश रहता है वो अपनी खामोशी में भी सब कुछ कह जाता है सच्चा प्यार अक्सर गलत लोगों से ही होता है केवल जिद की एक गाट खुल जाए तो उल्जे हुए सारे रिष्टे सुलच जाए सबर की एक बात बहुत अच्छी होती है जब वो आ जाता है तो फिर किसी चीज की इच्छा नहीं रहती हम जिसकी जितनी फिक्र करते हैं न अक्सर वहीं लोग हमें सब से ज़ादा दुक देते हैं भरोसा करो, बगर किसी के भरोसे मत रहो आजकल तो जहर में भी इतना जहर नहीं होता जतना जहर कुछ लोग, दूस्रों के लिए अपने दिल में रखते हैं लोगों के लिए आप सिर्फ तब तक अच्छे हैं जब तक आप उनकी उमीदों को पूरा कर दें और आपके लिए सब तब तक अच्छे हैं जब तक आप उनसे कोई उमीद ना रखें जो आपके साथ रहकर भी किसी और का हो वो आपसे दूर ही रहे तो अच्छा है ये जरूरी नहीं कि जीने के लिए कोई सहारा हो और जरूरी तो नहीं तुम जिसके हो वो भी तुमारा हो जिन्दगी में आप किसी से बात करने के लिए कभी परिशान मत रहना क्योंकि अगर उसको आपकी सच में परवा है तो वो आपके लिए टाइम निकाल ही लेगा बंदा खुद की नजर में सही होना चाहिए दुनिया तो भगवान से भी दुखी है जहाँ जहाँ मुझे जरूरत ही तुमारी वहाँ वहाँ मेरा साथ छोड़ने के लिए तुमारा शुक्रिया महबबत वो नहीं जो एक गलती पर साथ छोड़ दे महबबत तो वो है जो सो गलतिया सुधार कर भी आपके साथ खड़ी रहे जिसने खर्चा कम करने की बात सोची समझ लो उसने कमाने की अकल खो दी है जो हमें भूल गए है उन्हें याद करना हम भी जरूरी नहीं समझते अकेले रहने में और अकेले हो जाने में बहुत परक है कुछ रिष्टों को वक्त के हाल पर छोड़ना बहतर है आखिर वक्त ही बताएगा उन्हें संभालना है या अधूरा छोड़ना है ये गल्यूग है यहां लोग अपनी परेशानी से कम बलकि दूसरों की कुशी से जादा दुखी होते हैं उनको भी चाते देखा है जो जिन्दगी भर रुकने का वादा करते थे प्यार में सिर्फ इतना जरूरी है एक चुप हो जाए तो दूसरे को समझना जरूरी है दुनिया का सबसे बहतरीन मास्क पैसा है जो सब का मुँ बन करा देता है अच्छे जरूर बने लेकिन उसको साबित करने की कोशिश कभी मत करो भीड में वो मेरे हाथ को हाथ लगा कर जाते है कुछ लोग गले जरूर मिलते हैं पर आखर में दगा कर जाते है सुखी होने के चक्कर में जो पुरी जिन्दगी दुखी रहता है उसे ही इनसान कहते है दिलो की बात करता है जमाना लेकिन महब्बत आज भी चहरों से ही होती है गुजर जाएगा ये दौर भी आप ज़रा धीरस तो रखो जब खुशी ही ना ठहली तो गम की क्या आउकात है चोट लगना भी बहुत जरूरी था क्योंकि चक्म जेसा कोई उस्ताद नहीं होता जिन्दगी जीने का सही तरीका सिर्फ उन्हीं को आया है जिन्होंने जिन्दगी में हर चगे बादाम नहीं बलकि दुखा खाया है आप बदल गए आपकी मजबूरी होगी अब हम बदल जाएंगे इसे हमारे उसूल कहते हैं एक पल के लिए मान लेते हैं ये किसमत में लिखे फैसले बदला नहीं करते लेकिन आप फैसले तो लीजिए क्या पता किसमत ही बदल जाए मूर्खों से बहस करने वाला व्यक्ती बुद्धिमान नहीं हो सकता मूर्खों से निपटने का सबसे बढ़िया तरीका ये है कि उनकी तरफ ध्यान ही मत दो कभी किसी के जजबातों का मजाग मत बनाना नजाने कौन सा दर्द लेकर कोई जी रहा होता है उटा नहीं हूँ, बस ठक गया हूँ इंतजार करो, पहले से बहतर लोगूंगा कभी भी टाइम पास के लिए रिष्टा मत बनाओ बलकि रिष्टे के लिए टाइम निकालो जिन्दगी में मनजले तो मिल ही जाती है बस वो लोग नहीं मिलते जिने इस दिल ने चाहा होता है जिन्दगी एक बार मिलती है, ये बिलकुल गलत बात है सरफ मात एक बार मिलती है, जिन्दगी हर रोज मिलती है जिसके साथ होने का गुरूर था मुझे उसी नहीं मेरे इश्क का मजहाग बनाया है अक्सर अपना-पना कहने वाले डगा कर जाते हैं और मीठा बोलने वाले ही अक्सर खंजर गहुप जाते हैं पता नहीं इतनी होशियारी कहां से सीकते हैं लोग साथ भी रहते हैं और जलते भी हैं रिष्टे भी निभाते हैं दुश्मनी भी निभाते हैं मुँपर कुछ और और पीट पीचे कुछ और ही होते हैं गिद भी कहीं चले गए हैं लगता है उन्होंने देख लिया है कि इंसान हमसे अच्छा नोचता है कुछ खास लोग थे जिन्दगी में ऐसे आए जिसे जाएंगे ही नहीं और ऐसे गए जिसे कभी थे ही नहीं मजाग तो हमें बाद में बनाया जाता है पहले तो लोग हमें अपना बनाते हैं कूटे नहीं है हम, तोड़े गए हैं रोए नहीं हैं, रुलाए गए हैं, हमें नहीं पता कि हम कैसे हैं, लेकिन इतने बुरे भी नहीं हैं, जितने बनाए गए हैं कलाश तो है वादा निभाने वाले की, वरना वादा तोडने वाले तो हर जगह मिलते हैं कभी कभी मन को मना लेना ही बहतर होता है क्योंकि हर्जित हमें खुशी नहीं देती जो लोग अपनी गलती नहीं मानते वो आपको अपना कैसे मानेंगे गुरूर किस बात का करूँ मरने के बाद मेरे अपने ही मुझे चूने के बाद हाथ दोएंगे ये भी खासियत है मुझे कि मैं किसी का खास नहीं वो तम से सरवोतम सरफ वही हुआ है जिसने अपनी बुराईयों को सुना है और सहा है जिसका भी साथ दोख खुले आम दो विरोधी कहलाओगे गद्दार नहीं आजकर लोग हक तो जताना चाहते हैं लेकिन रिष्टा निभाना नहीं चाहते जो प्रयास करना नहीं जानते उन्हें हर समस्या बड़ी लगती है अता उनकी भी नती शायद हम ही गलक समझ बैठे वो तरस खाकर बात करते थे और हम उसे महबबत समझ बैठे मुझे इंतिजार है जन्दगी के आखरी पनने का सुना है कि आखर में सब ठीक हो जाता है आप किसी को भी अपनी जन्दगी का सबसे जरूरी हिस्सा मत बनाए तो कि जब वो इनसान बदलता है तो आप उनसे नफरत नहीं करते बलकि अपने आप से नफरत करने लगते हैं बात बात पर गुसा करने वाले लोग वही होते हैं जिनने हमेशा कुछ से ज़दा इसी और की फिक्र रहती है बच्पन में कहानी सुन कर सोते थे आज अपनी ही कहानी पर रोकर सोते हैं पता नहीं क्यों छोड़के चले जाते हैं वो लोग जिने हम زिंदगी समझ कर कभी खोना नहीं चाते दोस्त वो होता है जिसके साथ बाते खुलकर की चासके ना कि संभलकर करनी पड़े कोई भी अपना नहीं होता यहां सब टाइम पास करने के लिए हमें अपना बनाते हैं दूर रहना है मुझे उन सब से जो मेरे साथ रहकर भी मेरे साथ नहीं है जो तुम्हारा मूल्य ना समझे उसके सामने जबर्दस्ती कभी अपना प्रेम मन दिखाओ मुझे किसी के बदल जाने का कोई गम नहीं बस कोई था जिससे ये उम्मीद नहीं थी अच्छे लोगों का हमारी जिन्दगी में आना हमारी किस्मत होती है और उन्हें संभाव कर रखना हमारा हुनर होता है कटना पीषना और निचोड़ा जाना अंतिम बून तक गन्ने से भेतर कौन जानता है कि मीठा होने का कितना नुकसान होता है बरबाद करना था तो किसी और तरीके से करते जिन्दगी बनकर जिन्दगी ही चीन ली तुमने प्यार की कदर तुझे तब होगी जब तेरा इश्क तेरे सामने किसी और का हो जाएगा भोकर रिखाता हूँ पर शान से चलता हूँ मैं कुले आसमान के नीचे सीना तान के चलता हूँ करता वही हूँ जो मुझे पसंद है माना कि उम्र कम है लेकिन होसले बुलंद है जिन्दगी है तो आसान कैसे होगी आसान हो गई तो फिर जिन्दगी कैसे होगी आज के युग में अमीर का अपराद गल्ती माना जाता है और गरीब की गल्ती भी अपराद मानी जाती है कोई ऐसा सेनिटाइजर भी बनाओ जिससे मन का मैल और दिल की नफरत भी दुल जाए इसी इनसान के पीछे भाग कर अपनी वैल्यू कभी कम मत करो क्योंकि जो आपका है वो आपको छोड़ कर कभी नहीं जाएगा नफरत की एक बात बहुत अच्छी है कि ये महबबत की तरह जूटी नहीं होती कि इतनी अजीब बात है ना लोग कुछ पल खुश होने के लिए पूरी सिंदगी दुखी रहते हैं इस सिंदगी मा जैसी होनी चाहिए किसी को कोई फरक नहीं पड़ता कि दूसरों के पास कैसी है सबको बस यहीं लगता है कि मेरी वाली सबसे अच्छी है शरारते करो साजिशे नहीं हम शरीफ जरूर हैं लेकिन वेवकूफ नहीं जब इंसान का दिल तूटता है ना सिर्फ दिल ही नहीं तूटता उसके साथ उसका भरोसा और लगाव भी तूट जाता है जो सिर्फ आप से होता है परमशत्रू से भी ज़धा खतरनात होता है गलत दिशा में भटकता हुआ मन रिष्टों को इस कदर आजमा चुके हैं कि अब अकेले पन से महबबत सी हो गई है जिसके पास ज़धा अप्शन्स होते हैं वो किसी एक की फीलिंग कभी नहीं समझ पाते किसी के लिए इतना भी क्या तूटना कि खुद के लिए मुस्कुरा ही ना पाओ हमेशा किसमत ही घराब नहीं होती कई बार हम फैसले ही गलत ले लेते हैं लोग अगर थोड़े से काबिल हो जाते हैं तो दूसरों को बेवकूफ समझने लगते हैं आदमी के शब्द नहीं बोलते बलती उसका वक्त बोलता है नजाने किस बात पे इनसान को नाज है जो आखरी सफर के लिए भी दूसरों का महताज है नजर भी क्या चीज़ है ये उसी को ढूनती है जो इसे नजर अंदास करता है आशिक पैर पकड़ते हैं मेरे मैं महब्बत भुलाने का हुनर सिखाता हूँ तालुकात बढ़ाने हैं तो कुछ आदतें बुरी रखो एब ना हो तो लोग महफिलों में नहीं बुलाते वजह चाहे जो भी हो दोखा आखिर दोखा ही गोता है रिष्टों की खुबसूरती एक दूसरे की बात समझने में है खुद जैसा इंसान तलाश करोगे तो अकेले रह जाओगे दूरिया मायने नहीं रखती जब दिल एक दूसरे से वफादा